हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल govindlectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 10 विज्ञान विषय की workbook 2023-24 के अध्याय 5 जैव प्रक्रम के कार्यपत्रक 13 को सॉल्व करना सीखेंगे। हमने आपकी workbook के कार्यपत्रक 1 से लेकर 12 तक सभी को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। हम बात कर रहे हैं जैव प्रक्रम की। तो जैव प्रक्रम होता क्या है? तो सजीवों को जीवित रहने के लिए सजीवों के द्वारा जितनी भी उपापचयी क्रिया की जाती है, इसमें श्वसन, पाचन, उत्सर्जन, संवहन, ये सारी जो क्रिया की जाती है इन्हें सम्मिलित रूप से क्या कहा जाता है? जैव प्रक्रम कहा जाता है। सजीवों के द्वारा जीवित रहने के लिए जितनी भी उपापचयी क्रिया की जाती है उन्हें सम्मिलित रूप से क्या कहा जाता है? जैव प्रक्रम कहा जाता है। देखो, पहला प्रश्न है, मानव पाचन तंत्र के विभिन्न पाचन अंगों के नाम लिखिए। आपके सामने एक चित्र दिया हुआ है, इसमें आपको मानव पाचन तंत्र के विभिन्न अंगों के नामों को क्या करना है? दर्शाना है। ठीक है, तो देखिए पहला है मुख। मुख है यहाँ पर आपका जो दिया हुआ है ये क्या है? मुख है। फिर दूसरा है आपका ये वाला है, ये है मुख गुहा। क्या है? मुख गुहा। ठीक है, मुख हो गया, फिर हो गया मुख गुहा। फिर क्या है? फिर आपका आगे बढ़ते हैं तो ये वाला भाग है ग्रसनी। कौन सा वाला भाग है? ग्रसनी। के बाद कौन सा भाग है? ग्रसनी। ठीक है, ये हो गया आपका ग्रसनी। आगे बढ़ते हैं, आगे वाला जो भाग है आपका वो यहाँ पर जो ये दिया हुआ है ये है आपका डायाफ्राम। क्या है? ये है आपका डायाफ्राम। ठीक है, उसके बाद डायाफ्राम के बाद यहाँ पर जो ये दिया हुआ है तीर का निशान, ये क्या है आपका? आमाशय। क्या है? ये है आपका आमाशय। ठीक है, आमाशय से आगे बढ़ते हैं तो ये वाला जो भाग दिया हुआ है ये दिया हुआ है आपका डायाफ्राम। डायाफ्राम के बाद ये जो बीच में छोटा सा भाग दिया हुआ है ये दिया हुआ है आपका पित्ताशय। क्या दिया हुआ है? पित्ताशय। ठीक है, डायाफ्राम और फिर है पित्ताशय। तो आपका डायाफ्राम भी हो गया और क्या हो गया? पित्ताशय भी हो गया। ठीक है, उसके जस्ट बाद ये जो पतली नली की नली दिख रही है यहाँ पर, ये है आपकी पित्त वाहिनी। क्या है? पित्त वाहिनी, जो पित्त रस को ले जाने का काम करती है। क्या है? पित्त वाहिनी। ठीक है, इसके बाद पित्त वाहिनी से नीचे वाला जो ये भाग दिख रहा है ये दिया हुआ है यकृत। क्या दिया हुआ है? यकृत। ठीक है, यकृत हो गया हमारा।
फिर यकृत के बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो ये दिया हुआ है, ये दिया हुआ है आंत। आंत मतलब क्षुद्रांत, छोटी आंत, ठीक है। ये क्या है? क्षुद्रांत है, छोटी आंत है आपकी, क्षुद्रांत यानी कि छोटी आंत, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। क्षुद्रांत के बाद ये जो बीच में छोटा सा भाग दिख रहा है ये है आपका आमाशय, सॉरी आमाशय हो गया, अग्नाशय। क्या है? अग्नाशय। कौन सा भाग है? अग्नाशय वाला भाग। इसके बाद ये जो लंबी लाइन दिख रही है ये क्या है? बड़ी आंत। क्या है? बड़ी आंत, ठीक है। बड़ी आंत भी हो गया, आंत्र भी हो गया, आमाशय हो गया, अग्नाशय हो गया। ये देखो यहाँ पर ये दिया हुआ है लास्ट में, ये क्या है? मल द्वार है, ठीक है, मल द्वार भी हो गया। इसके बाद बात करें हम, ये जो दिया हुआ है लास्ट में जिसे हम अपेंडिक्स कहते हैं, ये है आपका कर्मी रूपी परिशेषिका। क्या है? कर्मी रूपी परिशेषिका, कर्मी रूपी परिशेषिका, ठीक है। इसके बाद अब बचा क्या? बचा आपका एक तो ग्रहणी। क्या बच गया? ग्रहणी। तो अब अगर आपको ग्रहणी में बात करूं तो ग्रहणी वाला जो भाग होता है, ग्रहणी वाला भाग होता है यहाँ पर, ठीक है। ये जो आपको भाग दिख रहा है ये कौन सा भाग होता है? ये वास्तव में होता है ग्रहणी। कौन सा होता है? ग्रहणी, ठीक है। कौन सा भाग है? ये है आपका ग्रहणी वाला भाग। आगे देखो, ग्रहणी भी हो गया, आमाशय भी हो गया, और देखो कोई बच रहा है क्या? नहीं, लगभग सब हमने लिख दिए हैं, ठीक है। तो आपको मानव पाचन तंत्र का जो चित्र है वो बहुत अच्छे से आना चाहिए, तभी आप इन चीजों को अच्छे से दिखा सकते हो, ठीक। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या दो क्या दिया हुआ है कि चूने के पानी में नली से फूंक मारने पर वह दूधिया क्यों हो जाता है? चूने के पानी में यदि हम नली से क्या करें, फूंक मारे, तो वह दूधिया क्यों हो जाता है? तो देखो इसकी अभिक्रिया क्या होती है कि जब हम फूंक मारते हैं तो हमारे मुंह से क्या निकलती है? कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। और जब सी ओ टू की अभिक्रिया किससे होती है? चूने के पानी से होती है, तो क्या बनता है? कैल्शियम कार्बोनेट। और कैल्शियम कार्बोनेट के बनने की वजह से ही, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट के बनने की वजह से ही चूने का पानी क्या हो जाता है? दूधिया हो जाता है। तो देखो मैं यहाँ पर अभिक्रिया लिख रहा हूँ, तो अभिक्रिया क्या होगी कि जो आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, जिसे हम चूने का पानी कहते हैं, उसमें से जब सी ओ टू गैस क्या होगी, प्रवाहित होगी, तो क्या बनेगा? कैल्शियम कार्बोनेट। क्या बनेगा? कैल्शियम कार्बोनेट। और इस कैल्शियम कार्बोनेट के बनने की वजह से ही चूने का पानी कैसा हो जाता है? दूधिया। ये क्या है आपका? कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट। ये क्या है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। क्या है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी चूने के पानी के अंदर हम जब फूंक मारते हैं तो हमारे फूंक मारने से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है और वो जब चूने के पानी से अभिक्रिया करती है तो क्या बनाती है? कैल्शियम कार्बोनेट, जिसकी वजह से चूने का पानी का जो रंग है वो कैसा हो जाता है? दूधिया। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ इसका उत्तर इधर, क्योंकि इसका केवल चित्र बनाना है। तो दूसरे का उत्तर मैं इधर लिख रहा हूँ, आंसर नंबर दो का। हम लिखेंगे कि जब हम जब हम चूने के पानी में चूने के पानी में फूंक मारते हैं फूंक मारते हैं तो CO2 gas CO2 gas चूने के पानी से अभिक्रिया करके चूने के पानी से अभिक्रिया करके क्या बनाती है? Calcium carbonate. क्या बनाती है? कैल्शियम कार्बोनेट। ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट बनाती है। या कैल्शियम कार्बोनेट का निर्माण होता है। अतः चूने के पानी का जो रंग है, चूने के पानी का रंग कैसा हो जाता है? दूधिया हो जाता है। ठीक है, अतः चूने के पानी का रंग कैसा हो जाता है? दूधिया हो जाता है। यहाँ पर एक तो कैल्शियम कार्बोनेट बनेगा सी ए सी ओ थ्री, और क्या बन जाएगा आपका? जल, एच टू ओ भी बनेगा। तो यहाँ पर जब हम चूने के पानी में फूंक मारते हैं तो जो सी ओ टू गैस है वो चूने के पानी से क्या करती है? अभिक्रिया करती है और क्या बनाती है? Calcium carbonate. इसकी वजह से चूने के पानी का जो रंग है वो कैसा हो जाता है? दूधिया हो जाता है। मनुष्य में दोहरा परिसंचरण तंत्र का रेखांकित चित्र आपको बनाना है। तो मनुष्य के अंदर आप सब जानते हैं कि दोहरा परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, क्योंकि हमारे हृदय से होकर रक्त कितनी बार गुजरता है? दो बार गुजरता है। तो इस तरह आपको ये एक मानव में दोहरे परिसंचरण तंत्र का क्या बनाना है? एक चित्र बनाना है, जिसमें ऊपर की तरफ ये क्या है? फुफ्फुसीय कोशिकाएं हैं, फिर यहाँ पर ये फुफ्फुसीय शिरा है, इस तरफ ये फुफ्फुसीय धमनी है, ठीक है, बीच में आपका ये हृदय है, ये महाधमनी है, ये महाशिरा है, और ये फुफ्फुस के अलावा शरीर के अंगों की क्या है? कोशिकाएं हैं। तो इस तरह का आपको एक रेखांकित चित्र बनाना है और नामकरण करके बताना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चार क्या दिया हुआ है? निम्न जीव समूहों में से कौन सा समूह है जिसमें भोजन सामग्री शरीर के बाहर पचित एवं अवशोषित की जाती है? यानी इनमें से ऐसा कौन सा जीव समूह है जिनके शरीर के अंदर जो भोजन है वो भोजन सामग्री शरीर से बाहर क्या होती है? पाचित होती है, यानी भोजन का पाचन शरीर के बाहर होता है और अवशोषण भी शरीर के बाहर होता है। वो कौन से जीव है वो आपको बताने हैं। तो वो जीव है आपके कुस्कुट्टा, फीताकृमि और जू, ये कैसे जीव हैं? ये आपके बहुकोशिकीय जीव है। कौन से जीव है? बहुकोशिकीय जीव है। बाकी देखो सबके अंदर कोई ना कोई क्या है, एक कोशिकीय जीव है। जैसे इधर अमीबा है तो ये जोड़ा नहीं हो सकता, इधर भी अमीबा है ये भी नहीं हो सकता, इधर यस्ट है ये भी एक कोशिकीय है तो ये भी उत्तर नहीं हो सकता। तो आपका जो द ऑप्शन है वो सही जवाब है। ये कुस्कुटा, फीताकृमि और जू, ये ऐसे जीव है जिनकी भोजन सामग्री शरीर के बाहर क्या होती है, पचित होती है एवं अवशोषित की जाती है। अगला पांचवा, संकुचन के समय हृदय के अंदर कौन सी प्रक्रिया रक्त के पश्च प्रवाह यानी वापिस पीछे की तरफ प्रवाह को क्या करता है, रोकता है। तो वो कौन सी क्रिया है? हृदय के वाल्व। हृदय के वाल्व, वाल्व वह संरचना है जो संकुचन के समय जब हृदय क्या होता है, सिकुड़ता है, तो उस समय रक्त के पीछे वाले भाग में प्रवाह को क्या करते हैं, रोकते हैं, क्योंकि वाल्व क्या हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं। तो ये क्या करते हैं, रक्त के पश्च प्रवाह को रोकने का काम करते हैं। आगे देखो छठा प्रश्न, विऑक्सीजनित रक्त का प्रवाह होता है। विऑक्सीजनित रक्त का प्रवाह, विऑक्सीजनित का मतलब है अशुद्ध ऑक्सीजन। क्या मतलब है? अशुद्ध ऑक्सीजन, यानी जिसमें अन्य कई सारी गैसें भी शामिल होती है और अन्य पदार्थ भी क्या होते हैं, शामिल होते हैं। तो जो आपकी अशुद्ध ऑक्सीजन होती है या विऑक्सीजनित जो, सॉरी, विऑक्सीजनित जो रक्त होता है, ऑक्सीजन नहीं, विऑक्सीजनित क्या होता है, रक्त, जिसके अंदर ऑक्सीजन मिली हुई नहीं होती, यानी वो अशुद्ध रक्त होता है। कैसा रक्त होता है? वो रक्त आपका अशुद्ध होता है। ठीक है, विऑक्सीजनित का मतलब है कि जिसमें ऑक्सीजन नहीं मिलती, यानी वो कौन सा रक्त होता है, अशुद्ध रक्त। तो अशुद्ध रक्त का प्रवाह कहाँ पर होती है? धमनियों में। कहाँ पर होता है? धमनियों के अंदर अशुद्ध रक्त का प्रवाह होता है। वही बात करें शिराओं की, तो शिराओं में ऑक्सीजनित यानी कि शुद्ध रक्त का प्रवाह होता है। शिराओं के अंदर ऑक्सीजनित यानी कि शुद्ध रक्त का प्रवाह कहाँ होता है? शिराओं में। और अशुद्ध रक्त का प्रवाह कहाँ होता है? धमनियों में। वही बात करें फुफ्फुसीय धमनी और शिरा की, तो उनके लिए बात क्या हो जाती है, उल्टी। वहां पर अशुद्ध रक्त फुफ्फुसीय शिराओं में बहता है और शुद्ध रक्त फुफ्फुसीय धमनियों में बहता है। आगे देखो प्रश्न संख्या सात, पादपों में पत्तियां उत्सर्जन में सहायक होती है, कैसे समझाइए। प्रश्न क्या है कि पादपों के अंदर जो पत्तियां है वो उत्सर्जन में क्या होती है, सहायक होती है, कैसे? आपको इसका उत्तर बताना है। तो देखो मैं एक अलग पेज ले रहा हूं, वहां पर आपको इसका उत्तर लिख के बता रहा हूं कि पादपों के अंदर पत्तियां उत्सर्जन में सहायक क्यों होती है। ठीक है, तो इसका आंसर हम इधर लिख लेते हैं। हम लिखेंगे कि पत्तियां पौधों में उत्सर्जन में क्या होती है, सहायक होती है। उत्तर क्या लिखेंगे कि जो पत्तियां है, पत्तियां पौधों में उत्सर्जन में, पौधों में उत्सर्जन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। पत्तियां पौधों में उत्सर्जन में क्या करती है? उत्सर्जन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। पत्तियां काम क्या करती है? क्योंकि हम लिखेंगे क्योंकि CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड पत्तियों में मौजूद, पत्तियों में मौजूद मौजूद रंध्रों, पत्तियों में मौजूद रंध्रों के छिद्रों द्वारा, मौजूद रंध्रों के छिद्रों द्वारा क्या होती है? छिद्रों द्वारा बाहर निकलती है। ठीक है, जो CO2 है वो पत्तियों में मौजूद जो रंध्र होते हैं उनमें छोटे-छोटे क्या पाए जाते हैं? छिद्र। उनके द्वारा क्या की जाती है? उनके द्वारा बाहर निकाली जाती है। ऐसा लिख लो, उनके द्वारा बाहर निकाली जाती है। इसके द्वारा? पत्तियों में मौजूद रंध्रों के द्वारा बाहर निकाली जाती है। पौधे और पौधे और पौधे अपने ऊपर जमा, अपने ऊपर जमा उत्सर्जी उत्पादों से, उत्पादों से छुटकारा पाने के लिए, छुटकारा पाने के लिए क्या करते हैं? छुटकारा पाने के लिए पत्तियां क्या करते हैं? गिराते हैं। इस तरह जो पत्तियां है वो उत्सर्जन में क्या करती है? महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। ठीक है, तो इस तरह हमने आपके कार्यपत्रक जो आपका 13 था उसके सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।